कैसे आप लोग सब आशा करते कि आप लोग सब बहुत अच्छे होंगे खुश होंगे सो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक हेर रिंस बताने वाली हूँ और यह जो पटिकुलर हेर रिंस है यह हम बनाने वाले इमली से तो हम में से बहुत सारे मेरे फ्रेंड्स होंगे जिनको पता नहीं होगा कि इमली हमारे शरीर के लिए जितना अच्छा है उतना ही हमारे स्किन और हेर हेल्थ के लिए अच्छा है येर पैक भी बना सकते हैं। ये तो आज जो मै बनाने बाली हूँ, वो है येर रिंस तो आपको चाहिए इमली आप कोई भी कहीं काभी इमली लेआ हो लेकिन वो ब्लैक वालênio ओल वाला जएक अपले हम लियमे मैं ब्लैक वाला हैं से ही ये वाला हैँ तो इमरी में आपको पता ही होगा ये सारी जो भी मैंने नाम लिया है इसके अलग-अलग पिल्स मिलता है जो कि हमें डॉक्टर सजेस्ट करते हैं और कहते हैं कि ये खाओ तो आपके हेरुवाइग चोपर होगा हिए अलोग है अलोग है तो में अलगे। अलोग होगा पिल्स मिलता और अलोग डेल पर खंड़ और गोमारे ब्रवें और जिनको भी ड्राइंडर्फ का प्रॉब्लम है वह इसे यूज करें वीकली वंस यूज करें या फिर ट्वाइस भी कर सकते हो और उसके बाद आप कोई भी एंट्राइंडर्फ शाम्पू या फिर आप बॉड़ी सौप का जो जिंजर शाम्पू आता है उसे भी आप तो मैंने एक गुजबएरी यानि एक आमला का साइज का एक इमली का बॉल बना धिया था और उसके बाद उसे पहले ढ Nich अ क्योंकि जब इमली को सुखाते हैं ना अर बाहर में सुखाते हैं तो इसमें डरस्ट वर्स्ट आ सकता है पता क्या क्या आते हैं जब हम सामबर या फिर और भी कुछ बनाते हैं हम पहले दो लेता है न अऔर उसके बाद आपको एक बड़ी सी बावल लेना है क्योंकि हम बाउल मेथड में ही इस रींज को यूज़ करने वाले हैं तो इस बाउल में हम डालेंगे एक लीटर पानी मैंने एक लीटर पानी उसके बाद वो जो हमने टैमरीन लिया था मतलब इमली लिया था तो इसे हम इसमें अच्छे से उसका निचूडा बना लेंगे, मतलब उसका पूरा अज़तम भदूडा टाइप का बना लेंगे, उसको बहुत देर तक इस पानी पे हम मसलेंगे, तो उसका उज़तम अलग-अलग सा हो जाएगा, उसके बाद हमें फिर से इसे रख देना है, आप ओवरनाइट रख सकते हो, और अगर ओवरनाइट करने का वक्त नहीं है, तो दो-तीन घंटे के लिए ऐसे रख सकते हो, उसके बाद मैं ओवरनाइट रखने के लिए अक्चूली उसी बॉटल में मैंने रख दिया था, आप चाहो तो आप उसी बाउल पे रख सकते हो, क्योंकि मेरे पास बाउल की कमी है तो मैंने बॉटल पे ले लिया वैसे और उसके बाद मैं नेक्स डे यूज करूँगी अब इसे कौन से बालों पर यूज करना है मतलब ऑईली हेर पर करना है या फिर गंदी हेर पर करना है तो मैं आपको बोलूगी आप हो सके तो कोई भी लाइट शैंपू से पहने बाल को धोले और उसके बाद आप ये जो रिंस है इसे यूज करें अब सवाल आता है कि इसका हम क्या करें जो नीचे बच जाता है तो आच्छुली मैंने ये भी देखा है कि इससे भी कोई-कोई स्कैल्प को क्लेंस करते हैं मैं इसका आच्छु के लिए आप ना करें मैं जब वीडियो दूंगी आपको समझ आई जाएगा लेकिन हाँ ये रिंस को आप जरूर ये मतब यूज करें अपने रूटीन पे हेर के रूटीन पे बहुत अच्छा रिजल्ट होता है और में बस पाच रूपिय भी नहीं लगता है मैं बस दो र इंग्रिडेंट्स से हम बहुत कुछ बना सकते हैं जो कि हमारे हेर हेल्ट और एस वेले स्किन हेल्ट के लिए बहुत जादा अच्छा है तो आज का ये जो वीडियो का डेमो देखने के लिए आपको क्या करना है आपको करना है मेरे चैनल को सब्सक्राइब और उसके साथ जो बेल बटन है उसे भी आपको क्लिक का देना है ताकि मेरे चैनल के हर एक नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचाए तो मैं ऐसे कभी-कभी कुछ-कुछ रिंज है ये मैं अपने DIY कर्ली गर्ल मेथड रूटीन पे मैं यूज करती हूँ तो आप भी ऐसे रूटीन हूँ और एक बाउल से और एक बाउल में जब ट्रास्फर करती हूँ बीच पे मेरा माथा आ जाता है और जो भी रिंज मैं लेती हूँ मैं मेक शूर करती हूँ कि मेरे स्कैल्प पे बहुत अच्छे से लग रहा है अगर आपको अच्छे से देखना है कि मैं कैसे रिंज ल और हां और एक बात मैं specifically बोल दूँ यह ऐसा नहीं कि बस कर्ली हेर या फिर वेवी हेर ही यूज कर सकते हैं कोई भी टाइप के आपके बाल हो आप यूज कर सकते हो में यह हमारे हेर हेल्ग के लिए अच्छा ही यह स्टाइलिंग के लिए मैं नहीं बोल रही हो तो अगर आप इस वीडियो प्यूपिट नहीं प्यूज कर देन आप यह खायें देन रही फिट बाइ